किसानों की समस्याओं को समझाने और उनका हल करने के लिए हर्याना के क्रिशी विभागद्वारा एक सम्वात-कारिकरम शुरू किया गया है जिसके जरीए अम्माला में क्रिशी अधिकारियों द्वारा किसानों के साथ वर्तमान किसानी मुद्दों पर चर्चा की गई समवात कारिकरम का मुख्य लक्षे किसानों की आवाज को सरकार ठक पहुंचाना है ताकि किसानों को वर्तमान में आ रही समस्याओं का हल करने की कोशिश हो सके। किसानों का कहना है कि हर्याणा सरकार की एक अच्छी पहल है कि सरकार किसानों का दुखदर समझना चाती है और हमें नई तक्रीकों के साथ जोड़कर आई को बढ़ाना चाती है। वहीं क्रिश्य दिकारी ने बताया कि अब हर महीं ने किसानों के साथ ऐसी मीटिंग होती रहेगी ये सरकार की एक पहल है इसके तहट आज हमने परगती सिल कुछ परगती सिल किसानों को यहां बलाया था और इस बेठिक में विभिन वीशों पर चर्चा हुई किसानों ने अपने खेट में मतलव जो समझ से आती उनको बताया और उनको हल करने का आस्वासन भी दिया किसानों से वार्ता लाप हुई इसके बारे में सारी किसानों ने शिकायत की अब यूरिया नहीं मिल ला हमने उसका एक विकलब बताया क्योंकि भारत सरकार द्वारा अभी प्राकरती खेती की सुरुआत की गई हमें अपने खर्चों को भी कम करना पड़ेगा जो खेत के अंदर कैमिकल हम यूज कर रहे हैं परियोग कर रहे है वो बहुती बहुतायत मातरा में परियोग कर रहे हैं यदि वो बहुतायत मातरा में परियोग हो रहा है तो उसको हमें कम करना पड़ेगा और जो खाद की पहुँच है किसान तक जदा आसानी से हो जाएगी हमने किसानों को समझाया है हमने किसानों से ये 99 यूरिया के विक निस्में बडोतरी हो लेदिटों कि वह क्यों हुए कि लिए सरकार दोवरा परसथा रखा जाएगा। देशी गाए जो हुप हरेगर में हो औरसे गाई की नशल में बडोतरी हो यह सरकार ले हर महींबने इसका मीटिंग को रखने का परस्ताव पर दो तो गाड़े से हो जी आपने ये किसान कलब की पहली मीटिंग सुरू की है यहां सी एक तो पस्वों की समस्था रखी जो जिविदार के खित्व में रिक्सान करते हैं ठीक है और एक इसकी गायों के सीमन के बारे में यहां बात होई भी कैसे सीमन उनको देना चाहिए कैसे कौ दूसरी के हम हर महिना यहां मीटिंग करेंगे अपनी समस्था रखेंगे जो सरकार तक हमारी पचाई जाएंगी तो हम लाक्ट साहब से जो भी हैं हम लाजमन से बेंटी करते हैं कि किसान कलब की मीटिंग के बाद भी वो जो किसान यहां सी कोई अपनी समस्था लेका आए उनकी समस्या सुनी जाए ना के उनको इग्नोर किया जाए। उनकी समस्या सुनी जाए।